सबसे पहले हमने create new पर click करने है और weight और height को 720 रखना है और background को black कर लेना है और create पर click कर देना है, create पर click करने के बाद ये image को drag and drop करना है ये आल image खार link में description में भी add कर दूँगा background को हमने इदर से layer में convert कर लिया है और इस image को check कर लिया है, check करने के बाद rectangle tool लेना है, rectangle tool add उतरने के बाद आप लोगोंने simple इदर से drag करना है, drag करने के बाद इसे adjust करना है, email के मताबक ताके हमें सिर्फ bench शो और हमें bench ही चाहिए पीछे वाल टेक्चर नहीं चाहिए तो इसे द्यान से zone करके adjust कर लेना है, mask पर click कर देना है mask पर click करने के बाद हम दोगोंने simple इदर brush tool लेना है, और brush tool में size को adjust कर लेना है और इसे मैं इदर से color black कर दूँगा, black करने के बाद simple इदर इसे नीचे सारा black कर देना है अच्छी ता हम black करने के पाद new layer add करनी है, new layer add करने के पाद simple इदर यहां पर भी हम लोगोंने brush के size को बड़ा कर लेना है, और यहां पर दोनों side पर हमने black shade add कर देना है और यह image को drag and drop कर लेना है, इसका भी link नीचे मिल जाएगा description में आप लोगों को और इस image को adjust कर लेना है अच्छी तरह जहां आपको अच्छा लगे और यह image भी drag and drop कर लिया easily, यह मैं इस तरह इसलिए बना रहा हूं ताके ना वीडियो छोती हो तो यह burger का size थोड़ा लग रहा था तो हमने वोने simply scale wise चोटा कर लिया है और fries को इदर पीछे कर लिया है, burger को add कर लिया है प्राइज में हमने sharpen add कर लिया है, add करने के बाद simple इदर bush tool add किया है और shadow देने के लिए हम लोगों ने इसको नीचे alt plus shift के साथ हम लोगों इसको नीचे dragon dog का के shadow process को adjust करेंगे प्राइज को मैं थोड़ा सा पीछे कर लूँगा और shadow को भी साथ थोड़ा सा adjust करने burger को भी साथ adjust कर लेना easily तो इदर simple इदर duplicate layer add कर लेनी है प्राइज करने के बाद हम लोगों ने burger के नीचे भी shadow थोड़ा सा slightly साथ दिर एड़ कर देना है और इसे scale wise थोड़ा पड़ा कर लेना है तो यह थोड़ा ज्यादा हो गया है तो मैं थोड़ा इसे adjust करूंगा कम कर लिया है कम करने के बाद तो यह shadow गड़ा दोनों को select कर लेना है और यह फ्रैज थोड़ा उपर अपर लग रहा है इसे थोड़ा बढ़ा कर इसे फ्रैज के पास एड़ कर देना है अब यह unique टैप लग रहा है और shadow show हो रहा है और यहां पर मैं background पर इसे simple लेकर new layer एड़ करके इसे color दूँगा ताके एक tune एड़ो और unique टैप मैंने इसको color को थोड़ा सा कम कर लिया है scale wise चोटा कर लिया है चोटा करने के बाद इसे मैं drag करूंगा ने के लिया हो और पीछे show हो ताके हमारी image थोड़ा एड़ हो जाए थोड़ा सा light effect एड़ हो जाएगा इसे और आप लोगों इसे टेक्स पर एड़ करने हैं तो कोई भी आप लोगा आड़ कर सकते हो मैंने इस सिंपल डिलिशियस एड़ कर दिया है और इसको color देर दिया है और ही टैप और आप font इसे adjust कर सकते हो मुझे यह font अच्छा लग रहा है और यह सब सेंप प्रोसिजर है कोई इसमे अब लोगों का यह नहीं एक टैक्स आपको भाइ करना पड़ेगा पर टूल हो यह कोई हो चीज हो तो मैं सिंपल मेतल में आप लोगे बता रहा हूं कि आप लोग इसमें लन्निंग कर सकते हो कżej पर बाद यह तो परह लेंगे बढ़ा करने के बाद यह जिसमें थरुजा इस एच्छी लगी है हुई यहां पर मैं इसे सिंपल आइड करूंगा और एंपर मैं इसे का नाम दे दुझा बढ़गान का नाम एड कने के बाद इसका पॉंट कलर चेंज कर देंगे कलर चेंज करने के लिए हैं वाइट मैंसे एड करूंगा और एड करने के बाद इधर सिंपल फॉंट में मैं इसे फॉंट चेंज करूंगा मुझे यह फॉंट तो अच्छा लग रहा है मैं फिर भी थोड़ा हूँ अधर से जो युनिक टैप लगे यह चीज अच्छी थी तो मैंने इसे स्केल में बढ़ा कर लिया और इसे एड जेस्ट करूंगा तो इसमें मैं यह जो बी कैपिटल है इसको बढ़ा कर दूंगा साइज में 120 कम है 130 इनफ और यह जो डिलीशियस है यह इसके यहां पे सेंटर में एड कर दूंगा और इस दिलीशियस कोई थोड़ा सा स्केल में बढ़ा कर दूंगा ताके पढ़ने में अच्छी हो युनिक टैप लगे तो एजस्ट करने के बाद इसे सिंपल हम लोगा ने इसके कलर को थोड़ा साच यह नहीं कर दिया है यह पर थोड़ा युनिक टैप लागए रहा है यहां पर मैं यह पर में यह प्रियों डिलीवरी पर टैक्स के साथ एड करने लगा था फिर मैंने यह लोगों जस्ट एड करूंगा इदर जो के युनिक टैप लगे बाद और इसको मैंने पी पी एंजी में एड किया है और मैं पी एंजी करने का भी यह थिल्ड कर सकता हूँ है इसे सिंपल इदर हमनों को लेयर में करना है और है रिमु Вы बैक कर्कान पर कर देैंद and here आप लोग प्र अपलाई लैयर मास्क पर इसे एड कर देना है और इसको भी ओडरनों को simple scale by छोटा करना है और जहां आप लोग adjust करना चाहिए adjust कर सकते हैं मैंने इसको इधर simple add करती है करने के बाद दर मैं text करूंगा कोई भी number आप लोग adjust कर सकते हैं आप लोग लोग आड करना चाहते हैं तो आप लोग लोग आड कर सकते हैं मैंने यह simple way में इसको पी एंजी में कर लिया है और यह लोग आड कर दी है और अब इधर कोई website आप लोग आड करना चाहते हैं वो भी आड कर सकते हैं उससे पहले मैं इस ही यहां पर यह back पर से smoke आड करूंगा और यह adjust करके चेक कर रहा हूं लेकर मुझे यही simple अच्छी लगी और इसको मैं blur में watts खरने के गर दूंगा और इसकी एछिय को थोड़ा सा कम कर दूंगा और andURk का के करने के बाद मास्क पर क्लिक कर देना है मास्क पर क्लिक करने के बाद बुश टूल लेना है बुश टूल लेने के बाद स्केल को अज़ेस्ट करना है और ये इदर लाइन शो और इथिस्ट को मैंने खतम कर दी है और आप भी यहां से भी थोड़ा सा बलारव करा कर दिये मैं इसे थोड़ा सा निचे ड्राय करेंगे अज़ेस्ट करने के बाद साइट पर लेफ्ट क्लिक करेंगे और इतर आम लोगों ने डुप्ली के लेयर टेस्ट के अड़ कर लिया है य से मैं इसनम्तों निचे ड्रय कर लूंगा और वरेफटाइट य आप बिलोग एड कर सकते हो कोई बैड कर सकते हो लुडाइस कि य ढफिकलते कर दीय है और इसको एड़ेस्ट करने है और इसे जूम-इन करके एचितना से रस तरद mentre है तो इसको स्केल वाइस को थोड़ा सा माइंदर सा छोटा करेंगे यह इसके सेंटर में और इसके पपर नीचे आ जाए तो इसे कंट्रोल टी करके इसको सेलेक्ट कर सकते हैं हम लोग इसमोग को मैं थोड़ा सा नीचे ड्रया कर लूँगा और यह दिलिशियस परगर को दोनों को सेलेक्ट करने के बाल से मिचे नीचे थोड़ा सा ड्रया करने अमीद करता हम आलों को में यह वीडियो इच्छे लगी होगी प्लीज लाइक जूर कर देना और हमारा यह पॉस्ट झाल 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